Very very good morning to all of you. इस सेशन में हम बात करेंगे एवरेज की डेविएशन टेक्निक के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल टेक्निक है। तो एक एग्जांपल से इसको सबसे पहले समझते हैं। जैसे कि कुछ नंबर्स मैंने लिए, सपोज 2, 4, 8, 5 एंड 1, ठीक है, ये कुछ नंबर्स हैं और इनका एवरेज अगर मुझे निकालना है, तो अगर आपसे इनका एवरेज निकालने को कहा जाए तो आप क्या करोगे, इन सबको ऐड करोगे, 2 प्लस 4 प्लस 8 प्लस 5 प्लस 1, और कितने नंबर से, 5 नंबर से, उनको 5 से हम डिवाइड कर देते हैं। तो ये आएगा 2 प्लस 4 6, 6 प्लस 8 14, 14 प्लस 6 20, 20 अपॉन 5, 20 अपॉन 5 यानी कि कितना आएगा, 4 आएगा, राइट। तो इन सबका जो एवरेज है वो 4 है। तो अगर हम 4 से इन सबकी डिस्टेंस देखें ना, मैंने यहाँ पर लिख दिया इन सबका एवरेज जो कि है 4, 4 से अगर मैं इसकी डिस्टेंस देखूंगा तो ये नंबर 4 से कितना कम है, 2 कम है, माइनस टू। ये नंबर 4 से कितनी डिस्टेंस पर है, 0 डिस्टेंस पर है। ये नंबर प्लस फोर की डिस्टेंस पर है, ये नंबर प्लस वन की डिस्टेंस पर है, ये नंबर माइनस थ्री की डिस्टेंस पर है। अगर हम सारी डेविएशंस को ऐड करते हैं, डेविएशन का मतलब डिस्टेंसेस, तो इन सब का सम कितना आएगा, देखो minus two plus four is plus two, plus two plus one plus three minus three zero. तो इनका जो नेट डेविएशन आएगा ना, नेट, वो हमेशा क्या आएगा, जीरो आएगा। और ऐसा सिर्फ इन्हीं नंबर्स के लिए ट्रू नहीं है, किसी भी नंबर्स के लिए ट्रू है कि एवरेज के अगेंस्ट नेट डेविएशन जीरो होता है। नंबर्स की एवरेज से जो नेट डिस्टेंस होती है तो उन सारी डिस्टेंसेस का जो सम होता है वो क्या होता है, जीरो होता है, राइट। चलिए, तो इसी चीज का हम यूज करेंगे। कुछ कुछ सवाल मैं यहाँ पर डिस्कस करूंगा। वैसे तो इस टेक्निक से हम बहुत अलग-अलग तरीके के बहुत सारे सवाल सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन मैं कुछ एक एग्जाम्पल आपको समझाने के लिए यहाँ पर लेता हूँ। तो जैसे 5 मंथ्स में एक स्टोर की सेल मुझे दी गई है 54,000, 62,000, 55, 40 एंड 72,000, और 6 महीने की जो 6 महीने का जो एवरेज है वो 60,000 दिया गया है। तो सिक्स्थ मंथ में यानी छठे महीने में उसकी सेल हमें निकालनी है। अब चूंकि सारी वैल्यू 1000 में है तो मैं इनको 1000 में ही ऐसे लिख देता हूँ, 54,000 की जगह 54 लिख देता हूँ। तो 54,000, राइट, 62,000 एंड इसके बाद है 55,000, then after this 40,000, 72,000 and अगले महीने में कितनी है मुझे नहीं पता, एक्स। और इनका जो ओवरऑल एवरेज है ना वो कितना है, 60। इन सारी वैल्यूज का जो ओवरऑल एवरेज है वो क्या है, 60, राइट, 60 is the average.
तो 60 से अगर मैं इन सबकी डिस्टेंस देखता हूं तो 60 से इसकी डिस्टेंस कितनी होगी, हम कह सकते हैं 60 से 6 कम है यानी माइनस सिक्स हो गया, 60 से 2 ज्यादा है मतलब प्लस टू हो गया, ये 60 से 5 कम है तो माइनस फाइव हो गया, ये 60 से कितना कम है, 60 से 20 कम है तो माइनस ट्वेंटी हो गया, और ये 60 से कितना ज्यादा है प्लस ट्वेल्व, है ना। तो अभी तक अगर मैं इन सबका सम देखूंगा, जो वैल्यू मुझे दी गई है इनका सम आप देखो तो ये कितना होगा, 6 और 5 11, तो प्लस माइनस में 11 माइनस का 20 तो माइनस का 31, माइनस का 31 और प्लस का 14, minus thirty one plus fourteen is minus seventeen, right. तो इन सबका सम क्या आ रहा है, माइनस सेवनटीन आ रहा है। मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, देखो ये वैल्यू दी गई थी 54, 62, 55, 40,000, 72,000 और छठे महीने में मैंने सेल मान ली एक्स। इन सभी का एवरेज मुझे 60 दिया गया था, तो 60 से मैंने इसकी डिस्टेंस देखी माइनस छः, ये प्लस दो, ये माइनस पाँच, ये माइनस बीस और ये प्लस बारह, राइट। तो अगर मैं इन सबको ऐड करूंगा तो कितना आएगा, देखो 20 5 25 और 6 31, तो माइनस का 31 और प्लस का 14 कितना हो गया, माइनस का 17। तो अगर ये माइनस सत्रह दे रहा है और हमें पता है कि एवरेज से जो नेट डेविएशन है, डिस्टेंसेस का जो सम है वो जीरो आना चाहिए, तो ये माइनस सत्रह है तो ये क्या देगा, प्लस सत्रह। भाई तभी तो इनको जोड़ने के बाद क्या आएगा, जीरो आएगा, है ना। भाई नेट डेविएशन जीरो होना चाहिए ना, यानी जो x की वैल्यू है वो एवरेज से कितनी ज्यादा होनी चाहिए, सत्रह ज्यादा होनी चाहिए। मतलब value of x must be average, average is 60, 60 plus 17, so the answer is what, 77। Yes, option 3 clear, yes. चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल देखो, Ramesh received the following scores in his math, math test 72, 78, 92, 83, 99. What score does he need in the next test in order to have an average of 90 in 5 tests? तो पहले चार टेस्ट में मुझे स्कोर दिया गया है 78, 92, 83, uh, 99 और पांचवें टेस्ट में इसका स्कोर मुझे पता नहीं, let suppose it is x. हमें पता है कि ओवरऑल जो एवरेज है वो कितना है, 90 है, है ना। ओवरऑल एवरेज जो रमेश का है वो कितना है, 90। तो हम ये कह सकते हैं कि ये नंबर 90 से कितना कम है, 12 कम है, तो माइनस ट्वेल्व हो गया। 90 से 12 कम है ना, तो माइनस ट्वेल्व लिख दिया, राइट। ये नंबर 90 से कितना ज्यादा है, 2 ज्यादा है, तो प्लस टू का डेविएशन हो गया। ये नंबर 90 से 7 कम है तो माइनस सेवन हो गया। ये नंबर 90 से कितना एक्स्ट्रा है, 9 एक्स्ट्रा है, तो प्लस नाइन हो गया, राइट। अगर मैं इन सबको ऐड करूंगा तो कितना आएगा, 12 प्लस सात उन्नीस, माइनस का 19 और प्लस का 9, यानी माइनस का 10, माइनस का 10 प्लस 2 यानी कि माइनस आठ। तो इन सब का सम आ रहा है माइनस आठ। तो ये जो नंबर होना चाहिए ये क्या होना चाहिए, प्लस एट, बिकॉज मुझे क्या चाहिए, नेट डेविएशन जीरो चाहिए। यानी कि ये जो नंबर x है वो एवरेज से 8 एक्स्ट्रा होना चाहिए। एवरेज 90 है तो it should be 90 plus 8 यानी कि 98, राइट। क्लियर है सभी को? यस। नेक्स्ट देखो, कई बार पॉइंट में वैल्यू दे दी जाती है, तब ये मेथड और ज्यादा यूजफुल हो जाता है, क्योंकि अगर आप नॉर्मली कैलकुलेट करोगे तो मुझे पांच नंबर दिए गए, एक दो तीन चार पांच, इनका जो एवरेज है वो इतना दिया गया है, ठीक है। तो x की वैल्यू मुझे निकालनी है, मैं क्या करूंगा, इसको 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 ऐड करूंगा, डिवाइड बाई फाइव करूंगा और उसको किसके बराबर रखूंगा, एवरेज के बराबर रखूंगा, और फिर मैं उसको सॉल्व करके x की वैल्यू निकालूंगा। अब आप डेविएशन मेथड देखिए कितना फास्ट है और इससे कितनी जल्दी आंसर आ जाएगा। मुझे इन सबका एवरेज दिया गया है इतना, तो ये जो पहला वाला नंबर है वो एवरेज से कितना कम है आप देख पा रहे हो, ये 250.75 है और 245.75, पांच कम है। मैं सीधे सीधे डेविएशन लिख रहा हूं, ये पांच कम है। ये नंबर एवरेज से कितना कम है, कितना कम है, तो इसमें से इसको माइनस करो, कितना कम है 3.5, तो माइनस का 3.5 का डेविएशन है। कितना डेविएशन है, माइनस थ्री पॉइंट फाइव। तीसरा वाला जो नंबर है वो इससे ज्यादा है, कितना ज्यादा है, पांच ज्यादा है भाई, 250 और 255 पांच का गैप है ना, तो it is plus five. Next जो नंबर है वो इससे कितना ज्यादा है, तो अगर मैं इन दोनों का डिफरेंस देखूंगा तो it is 1.25 and this is 0.75, difference is 0.5, तो प्लस 0.5 का डिफरेंस है। तो अभी तक जो इनका डेविएशन चल रहा है वो कितना चल रहा है, इससे तो ये कट गया, इस माइनस पॉइंट फाइव से प्लस पॉइंट फाइव कैंसिल हो गया, बचेगा क्या माइनस थ्री, तो डेविएशन चल रहा है माइनस थ्री। लेकिन हमें एवरेज के अगेंस्ट नेट डेविएशन कितना चाहिए, जीरो चाहिए। तो वो जीरो कब आएगा, जब यहां पर मैं प्लस थ्री करूंगा। तो ये प्लस थ्री का डेविएशन क्या आएगा, माइनस थ्री और प्लस थ्री कंबाइन होकर क्या हो जाएगा, जीरो। अब ये प्लस थ्री का डेविएशन आएगा कहां से, जो अननोन वैल्यू है एक्स, ये देगी प्लस थ्री का डेविएशन, यानी जो अननोन वैल्यू है एक्स वो एवरेज से कितनी ज्यादा होनी चाहिए, प्लस थ्री ज्यादा होनी चाहिए, तीन ज्यादा होनी चाहिए। यानी एवरेज है अगर 250.75, तो ये जो वैल्यू है इससे तीन एक्स्ट्रा होनी चाहिए, मतलब कितनी होनी चाहिए, 253.75, option A. Yes, is it clear? चलिए आगे अगर हम बढ़े तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने ये है, देखो जरा। Six man goes to eat food in a hotel, five man of them pay thirty two each. उनमें से पांच लोगों ने बत्तीस रुपए दिए, हर पर्सन ने इक्वल अमाउंट दिया बत्तीस, एक दो तीन चार पांच, इन पांच ने बत्तीस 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 ईच दिए। और जो छठा पर्सन है, he gave eighty more than the average bill paid by all of them, all six of them. तो इन छह लोगों का जो एवरेज है ना, उससे इसने कितने एक्स्ट्रा पे किए हैं, तो हम कह सकते हैं ये जो है इसने एवरेज से अस्सी एक्स्ट्रा पे किया है, राइट। यानी कि इसका जो डेविएशन है वो एवरेज से कितना है, प्लस एट्टी, राइट। यानी कि इन पांच लोगों का जो डेविएशन होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, माइनस एट्टी। भाई मुझे तो नेट डेविएशन जीरो चाहिए ना, अगर ये प्लस एट्टी दे रहा है तो ये माइनस एट्टी दे दे, हमें नेट डेविएशन जीरो चाहिए एवरेज से।
माइनस एट्टी अगर डेविएशन है और सभी लोगों ने इक्वल वे इक्वल बिल जो है पे किया है, तो ये जो माइनस एट्टी है वो सब में इक्वली डिवाइड होगा। तो यानी ये भी माइनस सोलह, ये भी माइनस सोलह, ये दिमाग में पिक्चर बननी चाहिए, लिखने की भी जरूरत नहीं इस सवाल में, केवल समझाने के लिए मैं आपको लिख रहा हूं यहाँ पर, ठीक है। माइनस एट्टी पांच इक्वल पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट है, माइनस सिक्सटीन, मतलब इन्होंने जो बिल पे किया है बत्तीस बत्तीस बत्तीस, तो each person thirty two is equal to average से सोलह कम, है ना। हर पर्सन ने जो बिल पे किया है वो एवरेज से कितना कम है, सोलह कम है, और हर पर्सन पे कितना किया है, बत्तीस, तो बत्तीस इज ए माइनस सिक्सटीन, तो A must be thirty two plus sixteen यानी फोर्टी एट। तो ऑल सिक्स पर्सन का जो एवरेज है ए, वो किसके बराबर है, फोर्टी एट के बराबर है, यानी कि आंसर इज फोर्टी एट। यही पूछा है ना, average money paid by each man. तो ये सवाल आप दिमाग में सॉल्व कर सकते हो बिना पेन पिक किए। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो ये बड़ा बढ़िया सवाल है। देखो, the average of five numbers, तो one number is what, x square, second number is x minus six, third number is sorry second number is x plus four, ठीक है, second number is x plus four, third number is x minus six, fourth number is x minus twelve, fifth number is x plus two. अब इन सब का जो एवरेज है ना वो किसके बराबर है, x के बराबर है, ठीक है। तो सबसे पहली बात कि एवरेज से जो नेट डेविएशन होना चाहिए वो जीरो होना चाहिए। मुझसे पूछा है find the sum of all possible values of x, तो एवरेज से अगर मैं नेट डेविएशन देखूंगा तो एवरेज है x, तो ये x से कितना ज्यादा है, प्लस फोर है ना, ये प्लस फोर एक्स्ट्रा है, ये माइनस सिक्स, ये माइनस ट्वेल्व, ये प्लस टू एक्स्ट्रा है, राइट। तो हम ये कह सकते हैं ये कितना हो गया, माइनस टू, माइनस टू से प्लस टू कैंसिल, अल्टीमेटली बचा क्या मेरे पास, माइनस ट्वेल्व। मुझे तो नेट डेविएशन जीरो चाहिए, तो ये कितना का डेविएशन देगा, प्लस ट्वेल्व का। भाई माइनस ट्वेल्व और प्लस ट्वेल्व मिलाकर ही तो जीरो आएगा, यानी प्लस ट्वेल्व का डेविएशन कहां से मुझे मिलेगा, यहां से। मतलब ये जो एक्स स्क्वायर की वैल्यू है ना वो एवरेज से कितनी ज्यादा होनी चाहिए, ट्वेल्व ज्यादा होनी चाहिए, और एवरेज मेरे पास क्या है, एक्स, तो ये जो एक्स स्क्वायर की वैल्यू है वो एक्स से ट्वेल्व एक्स्ट्रा होनी चाहिए, तो ये एक्स प्लस ट्वेल्व के बराबर हो गया, राइट। तो अगर हमने इसको इधर लेकर आते हैं तो x square minus x minus twelve बराबर जीरो, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसका एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव रूट आएगा। रूट भी आप निकाल सकते हो बड़े आराम से, है ना। लेकिन हमसे रूट निकालने की जरूरत ही क्या है, हमसे पूछा है sum of all possible values of x, यानी कि इसका सम ऑफ रूट्स निकाल दो। सम ऑफ रूट्स क्या होता है, माइनस बी अपॉन ए, तो बी की वैल्यू क्या है, माइनस वन, तो minus of minus one, a की वैल्यू तो वन ही है, यानी सम ऑफ रूट्स क्या हो जाएगा, प्लस वन, यानी आंसर इज ऑप्शन ए।
क्लियर है? यस। चलिए, तो ये मैंने सवाल कराए और देखो डेविएशन मेथड पर केवल यही नहीं, इसका एप्लीकेशन और भी ऊपर है, मतलब और बहुत सारे टाइप के सवाल इसमें कर सकते हैं। लेकिन एक शॉर्ट सेशन था जिसमें मुझे यहाँ पर ये कॉन्सेप्ट सिखाना था और इसको कैसे अप्लाई करते हैं ये सिखाना था, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल लिए, उम्मीद करता हूँ आपको समझ आए होंगे। अगर आपको समझ आए हैं तो ये सवाल आप होमवर्क में ट्राई कीजिएगा और जो भी आपका आंसर आए वो मुझे कमेंट करके जरूर बताना, ठीक है। साथ में ये भी बताना कि ये सेशन आपको कैसा लगा, चीजें समझ आई या नहीं आई। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। Thank you so much.